हेलो दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का करंट अफेयर की शॉर्ट वीडियो में स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आप इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा और आज की वीडियो में हम सात से आठ क्वेश्चन कवर करेंगे जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो सात से आठ क्वेश्चन में से आपका स्कोर कितना रहेगा नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। हर एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है तो याद भी कर लेना। वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। और अगर आप नए हैं इस चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। डेली इस वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सुबह मॉर्निंग में सात से आठ के बीच में मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। और अगर आप नए हैं और अभी तक अनअकैडमी पर मेरी प्रोफाइल फॉलो नहीं की है तो दोस्तों मेरी लाइव क्लासेस देखने के लिए अनअकैडमी पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। शुरू करते हैं दोस्तों आज की वीडियो को। आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है, किस राज्य के हापुस आम को जीआई टैग प्रदान किया गया? तो फटाफट से आंसर बता दीजिए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहने वाला है महाराष्ट्र, यानी कि option D is the right answer. चलिए नेक्स्ट, दूसरा क्वेश्चन है, कर्नाटक लोक सेवा आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? कर्नाटक पब्लिक सर्विस कमीशन के नए अध्यक्ष कौन बने हैं दोस्तों? जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर बता दीजिए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा शिव शंकरप्पा एस साहूकार। यह भी आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट, तीसरा क्वेश्चन है, नासा की चंद्रा वेधशाला ने किस ग्रह पर एक्सरे किरणों के उत्सर्जन का पता लगाया है? फटाफट आंसर बता दीजिए। और इस क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों रहने वाला है अरुण ग्रह, यानी कि option C is the right answer. चलिए नेक्स्ट, क्वेश्चन नंबर फोर है, सत्तरवीं बिम्स्टेक मंत्री स्तरीय बैठक की अध्यक्षता कौन सा देश करेगा? दोस्तों करंट अफेयर के चार से पाँच या छः जितने भी क्वेश्चंस होते हैं वो मैं आपको डेली बेसिस कवर करा रहा हूँ। अगर आपको ये सेशन पसंद आता है, रिवीजन सेशन होता है, तो आप इसको लाइक ज़रूर कर दिया करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। इसी चैनल पर डेली वीडियो आती है, चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहने वाला है श्रीलंका, यानी कि option A is the right answer. चलिए नेक्स्ट दोस्तों, बिम्स्टेक के बारे में एक बार क्विक रिवीजन देख लेते हैं। इसकी फुल फॉर्म होती है Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation, जिसकी स्थापना 6 जून उन्नीस सौ सत्तानवे में हुई थी। मुख्यालय कहाँ पर है? ढाका, बांग्लादेश में। इसके सेक्रेटरी जनरल कौन है? तेंजिन लेकफेक इसके सेक्रेटरी जनरल है। सात सदस्य देश है दोस्तों बिम्स्टेक के। कौन कौन से देश है? बांग्लादेश, भूटान, भारत, नेपाल और श्रीलंका, म्यांमार, थाईलैंड। ये आपके सात देश हैं, यह भी आपको नोट कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं।
पांचवा क्वेश्चन है, पाँच अप्रैल 2021 को राष्ट्रीय समुद्री दिवस का कौन सा संस्करण मनाया गया है? फटाफट आंसर बताइए। दोस्तों, ये संस्करण मनाया गया है अट्ठावनवा संस्करण, यानी कि option B is the right answer. ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूपीआई पर एक बिलियन ट्रांजैक्शन पार करने वाली पहली कंपनी कौन सी बन गई है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछ लिया मैंने, तो जल्दी से आंसर बता दीजिए। शॉर्ट वीडियो में सारी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस मैं आपको कवर करा देता हूँ, बस आप ध्यान से एक बार इस वीडियो को देख लिया करें, एक से दो बार रिपीट करके देख सकते हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों फ़ोन पे। ठीक है, फ़ोन पे के बारे में बता देता हूँ। फ़ोन पे की स्थापना दोस्तों 2015 में हुई थी। ठीक है, और इसकी पेरेंट कंपनी फ्लिपकार्ट है, ये भी आपको याद रख सकते हैं। इसका मुख्यालय बेंगलुरु कर्नाटक में है और बस इतना ही आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट। और दोस्तों क्वेश्चन नंबर आठवां है, भारत का पहला चौदह लेन वाला एक्सप्रेसवे कौन सा बन गया है? दोस्तों भारत का पहला चौदह लेन वाला एक्सप्रेसवे कौन सा बन गया है? दिल्ली मेरठ एक्सप्रेसवे। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बन सकता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट और नौवां क्वेश्चन है, कलिंग रत्न सम्मान 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? तो फटाफट आंसर बताइए। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा Vishwabhushan Harichandan is the right answer. तो ये पॉइंट आपको याद रखना है। ऑल राइट, चलिए नेक्स्ट। तो दोस्तों आज की इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं। आपने इन नाइन क्वेश्चन में से कितने सही किए हैं जल्दी से आप मुझे कमेंट बॉक्स में आंसर बता दीजिए। और अगर आपने कल की वीडियो देखी है तो एक क्वेश्चन का आंसर आप मुझे ज़रूर बताइएगा। और सबसे पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दीजिए, फटाफट से लाइक करिए दोस्तों। अनअकैडमी पर मेरी प्रोफाइल का लिंक है, सौरभ मलिक के नाम से सर्च करके भी फॉलो कर सकते हैं, या फिर आप डायरेक्टली भी मेरा नाम यहीं पे प्रोफाइल का लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसके थ्रू भी ज्वाइन कर सकते हैं। अच्छा, कल की वीडियो का एक क्वेश्चन है आ, जो मैंने कल की वीडियो में कवर कराया था करंट अफेयर का। क्वेश्चन है, भारत के नए मुख्य चुनाव आयुक्त कौन बने हैं? तो इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बनाएंगे, भारत के नए मुख्य चुनाव आयुक्त कौन बने हैं। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं कल की वीडियो में। आप इसको लाइक जरूर कर देना, अपना स्कोर बताना और प्रोफाइल लिंक फॉलो कर लीजिए, क्योंकि वहाँ पे आपको लगातार मेरी क्लासेस के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। Thank you so much, take care everyone, bye bye.